हेलो दोस्तों कैसे आप सब ये देखिए मेरी बग्या में बहुत अच्छे-च्छे सुन्दर-सुन्दर फूल खिल रहे हैं और ये कितनी सारी वर्ट्स भी आ रहे हैं ये देखिए और फूल देखिए आप छोटे से गंबले में कितने अच्छे फूल किल रहे हैं शाम का समय है रात होने वाली है यह देखिए फूल बंद भी होने लगे हैं अब शाम के इट समय पर और इन फूलों को इतनी अच्छी तरह से खिलने के लिए हमें कुछ ना कुछ लिक्विट खाद हर समय देनी पड़ेगी हर पंदरा दिन में आठ दिन में थोड़ा बहुत इन में लिक्विट तो डालना ही पड़ेगा जो ओटा स्कैशियम इन सब चीजों की कमी को पूरा करें यह देखिए एक जोरा कितना अच्छा खिल रहा है बहुत सुन्दर पिटूनिया एक जोरा सभी तरह के फूल बैंजी बहुत प्यारे फूल फिले हुए हैं देखिए दोस्तों यह है जो मैं फूलों की अच्छी ग्रोध के लिए इसमें खाट डालूंगी यह हैं केले के छिलके जो पोटेशियम का बहुत अच्छा सोर्स हैं अब इनको हम कई तरह से दे सकते हैं या तो हम इन्हें गीले चिलकों को पानी में बीगोकर एक दो दिन के लिए डालवेट करके से दे सकते हैं और अगर वो ना देना चाहें तो मैंने यह चिलके जो हैं सुखा लिए रेखिए दोस्तों यह इस तरह से मैं अपने केले के चिलकों को सुखा लेती हूँ स्टाने के बाद में इस तरह से नोटनी को से कंडिशने ही इनकी है अब इन करेंगे आपने को कोुछिओband में अब जैसे यह पितूनिया इसमें मैंने थोड़ा सा इसकी मिट्टी को यह इस तरह से मिट्टी को थोड़ा सा हम ऐसे नराई टाइप की करके और इन सब में यह पाट के हिसाब से हमें देना है अगर यह मेरा आठ इंच का पाट है तो मैं इसमें दो चम्मच दे दूंगी यह देखिए मैं अंदासे डाल दें यह मैंने सब तरफ इसको थोड़ा-थोड़ा डाल दिया और इस तरह से मिट्टी में मिक्स कर देंगे इससे क्या होगा कि सभी फूलों की ग्रोथ बहुत अच्छी हो जाएगी कि इस पहले जब मैंने लगाये थे बहुत चोटी थी इनकी बस चोटे-चोटे से फूल खिल रहे थे और आप यह काफी अच्छे ग्रोथ लेने लगें सभी फूल देखे कई ब्रांचेज निकलने लगें यह इधर से स्ब तरफ से सिर्फ एक ब्रांच थी जब मैं इसको लेके आई थी और यह देखे इसी तरह यह बैंची के फूल देखे आप पूरा छोटा सा गमला है यह देखी कितना छोटा पौट है सिर्फ 6 इंच का पौट है यह और पूरा भर गया है तो हमें कुछ न कुछ इनको हर 15 दिन में 10 दिन में देना है कभी हम सरसो की खली का लिकुड फर्टिलाइजर बना के दे देंगे कभी हम केले का दे देंगे इस इस तरह से हम आगर इनको देते रहेंगे कुछ न कुछ तो यह हमारे फूल बहुत अच्छी ग्रोथ लेते रहेंगे कितना अच्छा बंच केला हुआ है इसमिए को फूलों की अच्छी ग्रोथ के लिए पौट आस बहुत जरूरी होता है और हम बज़ार से पौट आस ना क काम वही है हम अपने घरेलू जो चीजे होती है उनसे इस तरह से इनको अपना खाद वगरा दे सकते हैं कि इस तरह से डाल के और मिक्स कर देंगे और अब पानी हम एक दिन बात देंगे क्योंकि अभी हमारे पानी इसमें नमी है मिट्टी में बस थोड़ी नमी होनी चाहिए तभी हम इसकी खाद को यह तरह से दे देंगे और यह गुड़ा है इसमें भी जितने भी हमारे फूल वाले पेड़ है उन सब के लिए बहुत अच्छा वर्ग करेगा यह देखे तो चलिए अगर आप सबको मेरी वीडियो पसंद आई है तो फिर लाइक कीजिए शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए ठैंक यू